तो हमारे जो wash basin होते हैं इतने बड़िया से हम tap नल लगाते हैं वो सारे नलों में न मिट्टी आ जाती है उसका प्रेशर इतना अच्छा नहीं आपाता जितना हमें चाहिए यह सारी प्रोब्लम आती है टंकी में मिट्टी की वज़ा से और गंदा पानी दीवाली के टाइम हम हम हर चीज की सफाई करते हैं ऐसे मुझे याद आया कि पीने की टंकी जिसमें हम पानी भी पीते हैं चाहे अक्योगाड लगाओ लेकिन पानी तो हम उसी सही टंकी सही पीते है ना उसमें कितने सारी मिट्टी होगी जब मैंने जहां का मेरे खौश होगी इतनी सारी मिट्ट अब इसे साफ कैसे करें? अब इसे साफ करने के लिए या तो हमारे पास प्लू पंप वगर कुछ चाहिए जिससे हम पानी को बेस भी न करें और किसी में भरते जाएं उसके बाद उसकी मिट्टी को साफ किया जाए या कोई ऐसा बंदा चाहिए जो अंदर जाए उसकी सफाई करें, अब ये दोनों तो पॉसिबिल नहीं है, मेरे लिए तो पॉसिबिल नहीं है, तो अब क्या करूँ, मैंने छोटी सी जुगार बनाई है, पहले उसको देख लेते हैं, ये चीजें जो है न हमारे घर में होती ह कोई भी पाइप ले लीजें, जैसे लाइट वाला कोई पाइप होता है, वो ले लीजें, अगर पाइप भी ना हो ना, तो कोई बात नहीं हमारे पास बड़ा सा वह हो जाता ना वाइप पर, उसका पाइप आप निकाल सकते हो थोड़ी देर के लिए, कोई भी खाली कर लिए हमें कुछ ऐसा वेक्यूम बनाना है जिससे हमारा काम हो जाए इसे हमें बहुत पास-पास में कट करना है मैं न आ इस तरीके से बना लिया अब जो इस टाइप का जो पाई पोता है न उसे हमें इसमें फिक्स करना हो तो यह मैंने इसे पेक कर दिया इस तरीके से आप किसी की मदब भी ले सकते हíamos मतलब दो जने हो तो काम हो जाएगा यह आदी युकार तो हमने कर ली, बस थोड़ा सा काम और है, ये तंकी हमारी बिल्कुल साफ हो जाएगी, पाइप के दूसरी तरफ मैंने इस तरीके से ये लगा दिया है, अब इसी में मैं इस पाइप को जोडने वाली हूं, यहां भी आपको कुछ ढीला लगें, तो आप टेप से से अच्छे से जोड सकते हो, यह वाला पोर्शन जो है, हमें तंकी के अंदर डालना है, यह देखिए कितना गंदा कचरा आ रहा है, जो दिख भी नहीं रहा था, कितना नमक सा पानी आ रहा है, तभी तो एक वैसे भी नॉर्मल, हमारी यह तो खारा पाइप पानी आता ही है, इस नमक की वज़ा से और ज्ज़ादा खारा होता जाए जिसकी वज़े से बाल अच्छे से साफ ही नहीं होते थे तो तो इस टंकी को साफ करना जरूरी है, तीन-चार महने में हमेंसी तरीके से साफ करनी चाहिए, मुझे बहुत वग्त हो गया है, यह दो कैसे तो अब यह बहुत ही जुगाड है छोटी सी जुगाड है यह देखिए कितना गंदा पानी आ रहा है यह देखिए अभी एक बाल्टी पानी भी नहीं है और पानी कितना ज्यादा गंदा आ रहा है यह देखिए यह नमक है क्या है मुझे समझ ही नहीं आ रहा है देखा न अपने टंकी किस तरीके से साफ हुई और कितना सारा अंदर से मिट्टी और कच्रा निकला है दो घंटे मैंने आज दिये अपने इस टंकी को लेकिन टंकी साफ हुई है मुझे बड़ा अच्छा लगा